जय श्री राम दोस्तों, तुला राशि वालों 17 जून से लेकर 30 जून का समय हो जाइए सावधान, क्योंकि तीनों लोकों से आ गया है फरमान और आने वाले बचे हुए इन जून के अंतिम दिनों में कई लोगों को अलविदा कहना पड़ेगा, कई परिस्थितियों को अलविदा कहना पड़ेगा, दुख दर्द को अलविदा कहना पड़ेगा, क्योंकि मौका बड़ा ज़बरदस्त है। कुंडली में ग्रहों की सार्थकता और सकारात्मकता का प्रताप है और आपकी ज़िंदगी में उम्मीद की एक नई किरण दिखाई दे रही है। आज की पूरी वीडियो ग्रह नक्षत्रों की चाल पर आधारित है, जो आपको बहुत कुछ सिखाएगी, बहुत कुछ समझाएगी। थोड़ा सा समय निकाल कर वीडियो को आप बिल्कुल एंड तक देखें। सबसे पहले जितने भी कृष्ण प्रेमी हैं वो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में मात्र दो शब्द राधे राधे लिख देंगे तो उनके आधे काम तो यूँ ही बनने वाले हैं। देखिए दोस्तों, जून महीना कब आ गया हमें पता भी नहीं चला, लेकिन अब स्थिति यह है कि जून का महीना भी जाने वाला है और मात्र कुछ दिन बचे हैं। अब 17 से 30 जून के दौरान आपको करना क्या है, आपको क्रिएटिविटी दिखानी है, आपको कुछ ऐसा बनाना है, एक ऐसी योजना बनानी है, एक ऐसी रणनीति बनानी है जो आपको बाकी लोगों से आगे बढ़ा दे। इस रणनीति को आप लागू करेंगे जुलाई के महीने में, लेकिन तैयारी आज से ही हो जानी चाहिए। आप मान लीजिए एक व्यापारी है तो अपने व्यापार को किस तरह से विस्तार करना है उसकी एक योजना बनाइए, क्योंकि ग्रहों का प्रताप है, शुक्र का महागोचर है और वो आपके आने वाले समय पर बहुत अच्छा प्रभाव डालने वाला है। अगर आप सच्चे मन से दिमाग लगा करके एक अच्छी योजना का विस्तार करने के लिए इस्तेमाल करते हैं तो आपकी वह योजना जरूर कार्यरत होगी, जरूर काम करेगी। चिंता मत करिए, आपका काम हंड्रेड परसेंट होगा। साथ ही साथ दोस्तों, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ आपकी जो ट्यूनिंग है, आपकी जो संग उनके एक मस्ती मजाक आप करते हैं, उनका बॉन्ड आपके साथ जो है, जुड़ाव जो है वो बहुत बढ़िया है। इस वजह से आप अपनी दिल की हर बात उनके साझा करने वाले हैं, आप अपने मन की सारी उलझनें उनके साथ साझा करने वाले हैं। तब आपको ऐसा लगेगा कि मैं अकेला नहीं हूँ, मेरा परिवार मेरे साथ है। ज़िंदगी में जब भी बुरा दौर आएगा मैं उनसे खुलकर अपनी बातचीत कर सकता हूँ। तो जीवन में हर परिवार को इस तरह से ही व्यवहार करना चाहिए ताकि परिवार के एक एक सदस्य को ऐसा ना लगे कि वो अकेला है। आने वाले जून के इन दिनों में किसी बात को लेकर गलतफहमियां बढ़ सकती हैं। हम आपको सावधान कर रहे हैं आज ही। कुछ ऐसी बातें हैं जो आपके रिश्तों की डोर को कमज़ोर कर सकती है और रिश्तों में जब तक गलतफहमियां हैं तब तक रिश्ते सुरक्षित नहीं हैं। इन गलतफहमियों को दूर करके ही रिश्तों को सुरक्षित किया जा सकता है। तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि गलतफहमियां जो भी है उसे तत्काल आप दूर करें।
इनकम आपकी बढ़ोतरी हुई हुई है और खुशियाँ भी बनी हुई है, चिंता की कोई बात नहीं है। लेकिन दोस्तों एक बात का ध्यान रखें, अपनी पुरानी हॉबी को सामने लाने की आप कोशिश करेंगे तो मन बड़ा उत्साहित रहेगा कि मान लीजिए आपको पहले के समय में क्रिकेट खेलना पसंद था, आपको टेनिस खेलना पसंद था, आपको दौड़ना पसंद था, आपको कुछ और पसंद था, तो वो वापस आप करना शुरू करिए। ऐसा नहीं आप काम धंधे छोड़कर सिर्फ वो करने लग जाए। जब भी आपको थोड़ा खाली समय मिलता है, भले हफ्ते में एक बार, उससे आपको बहुत अच्छा शरीर के अंदर भी एक परिवर्तन महसूस होगा, दिमागी भी बहुत संतुष्टि आपको होगी, मानसिक तनाव आपका दूर होगा और घर में किसी बात को लेकर के प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है और घर वालों के बीच इस वजह से मानसिक तनाव हो जाएगा। तो आपको अपनी परिपक्वता दिखाते हुए इस तनाव को रोकना है, इस परिस्थिति को सुलझाना है। इसी के साथ दोस्तों आपके संचित धन में बढ़ोतरी होने वाली है। जो आपकी सेविंग्स है, जो आपकी बचत है, उसमें यहाँ पर बढ़ोतरी होने की संभावनाएं नज़र आ रही है। और दोस्तों जो पुरानी सेविंग स्कीम थी उससे आपको धन की प्राप्ति हो सकती है। किसी भी बात को लेकर वे अपनी बात चलाने की कोशिश करेंगे। जी हाँ, कौन? आपके बड़े भाई या छोटे भाई। कोई भी ऐसी बात होगी जहाँ वो ये पूरी तरह से कोशिश करेंगे कि उनकी बात चले और आपको ये तरीका पसंद नहीं आएगा, तो कहा सुनी हो सकती है, मतभेद हो सकते हैं। सावधान रहिएगा, भाइयों भाइयों में विवाद होने की संभावनाएं हैं। ट्रेवल पर जाने से पहले कई बार आपको सोच विचार कर लेना है, क्योंकि यहाँ प्रॉब्लम होने की संभावनाएं हैं। ज़मीन जायदाद से लाभ मिलने की संभावनाएं हैं। परिवार वालों के सपोर्ट से काम में भी आपको सफलता मिलेगी। साथ ही साथ दोस्तों गृहस्थ जीवन में तनाव में थोड़ी कमी यहाँ पर आने वाली है। व्यापार में आपको सफलता मिलेगी। पारिवारिक मामलों में थोड़ी कहा सुनी हो सकती है, वहाँ आपको सावधान रहना होगा। आगे वीडियो में हम कुछ खास सावधानियाँ आपको बताने वाले हैं और अंत में मिलेंगे आपको दो बड़े ज़रूरी उपाय। तो थोड़ा सा समय निकाल कर अगर आप वीडियो को अंत तक देख लेंगे तो फ़ायदा आपका बहुत ज़्यादा होने वाला है। सबसे पहली सावधानी हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, जब भी आप रास्ते पर चल रहे हैं तो हो सकता है गिरकर चोट लगने की आशंका है, क्योंकि कुछ नकारात्मक ग्रह हैं जो परेशान कर सकते हैं। तो वहाँ आपको थोड़ा सावधान रहना है, उनके शिकंजे में नहीं आना है, थोड़ा देख करके चलना है। ख़ास तौर पर फिसलन वाली जगह पर, ख़ास तौर पर चढ़ाव पर, सीढ़ियों पर आपको संभल कर चढ़ना, संभल कर उतरना है। अब दोस्तों व्यापारियों के लिए खास सावधानी यही रहेगी कि कोई नया इंसान आएगा और आपको सलाह देकर जाएगा। नया व्यक्ति जिसे आप ज़्यादा नहीं जानते, एक दो बार आपने देखा होगा, वो आपके पास आएगा और आपको आपके बिजनेस के लिए सलाह देकर जाएगा। अब मन ही मन आपको भी सलाह लगेगी तो बहुत अच्छी, और आपका मन होगा उस पर काम करने का, लेकिन वास्तविकता में वो था एक नया इंसान और आपको ज़्यादा कुछ वो जानता भी नहीं है, ना आप उसे जानते हो।
फिर भी वो आपको सलाह दे रहा है। तो क्या इसके पीछे उसका कोई निजी स्वार्थ है? बहुत ढंग से सोच विचार कर लेना है, क्योंकि लोग इसी तरह अपना उल्लू सीधा करते हैं, अपने दुश्मनों को राहों से हटाते हैं और आप बड़े मासूम हैं। आप लोगों की बातों में बहुत जल्दी आ जाते हैं, कहीं इसका फ़ायदा वे लोग उठा न ले, इस बात का ध्यान आप ही को रखना है। आने वाला जो समय है आपके लिए बहुत अच्छा है। तीनों लोगों से आ चुका है फरमान, शपथ भी ले चुकी है और अब कुछ लोगों को अलविदा कहना पड़ेगा। आपके आस पड़ोस में जो लोग हमेशा आपसे जलते थे, हमेशा आपसे कटते थे, जो हमेशा आपसे कहते थे कि ये जो तू कर रहा है ये सही नहीं कर रहा, मतलब वो कुल मिलाकर हमारे कामों में गलतियां निकालते थे, ऐसे लोगों को अब अलविदा कहने का समय आ गया है। इन लोगों को आपको भाव ही नहीं देना है। आपको इन लोगों के साथ ज़रा सा भी अच्छा बर्ताव तो करना है, लेकिन इन लोगों से ज़्यादा उम्मीद नहीं रखनी है, आगे चलकर इनसे बात नहीं करनी है, इन्हें अलविदा कहने का समय है। ऐसे लोग जो हर वक्त हमारी टांग खींचते हैं, चाहे वो पड़ोसी हो, रिश्तेदार हो, अपने हो, उन सबको अलविदा कीजिए। आप अपने काम पर फोकस करिए। आपने जो निर्णय लिया है उस निर्णय को ये लोग हमेशा गलत ही ठहराएंगे, लेकिन आपको भी खुद पर भरोसा होना चाहिए कि जो मैंने सोचा है, जो मैं कर रहा हूँ, वो बिल्कुल सही है। स्वास्थ्य आपका पहले की अपेक्षा काफ़ी सही है। कुछ पुरानी बीमारी उभर रही थी, लेकिन अब वो कंट्रोल में रहने वाली है। इसी के साथ दोस्तों, दाम्पत्य जीवन में जो नोकझोंक चल रही थी वो समाप्त होने वाली है, वो प्रेम का रूप लेने वाली है। काफ़ी समय से आप अपने साथी को समय नहीं दे रहे थे और समय का अभाव आपके रिश्तों में दूरियां पैदा कर रहा था, लेकिन अब ये बात आपकी समझ आएगी जब आपके साथी की इम्पोर्टेंट आपको समझ में आएगी। तो आप उन्हें समय भी देंगे, उनके लिए कुछ खास तोहफ़ा भी लेकर आएंगे, गिफ्ट भी लेकर आएंगे, तो उन्हें बड़ा अच्छा लगेगा और वो आपके और क्लोज आ जाएंगे। मतलब जो दूरियां थी वो नज़दीकियों में बदल जाएगी। आगे वीडियो में बहुत ज़रूरी सावधानियां बताने वाले थे तो वो बता दी है हमने। अब हम आपको उपाय देंगे। ये दोनों उपाय आपके लिए बहुत कारगर साबित होने वाले। इसे अगर आप करते हैं तो लाभ आपका बेशुमार होगा। सबसे पहला उपाय बताएंगे आपको शुक्रवार के लिए। हम सभी जानते हैं शुक्रवार का जो दिन है देवी माँ लक्ष्मी को समर्पित है और माता की कृपा होगी तभी तो इंसान के जीवन में धन संपदा होगी, विकास होगा। तो करना आपको क्या है, सबसे पहले दोस्तों आपको एक सिक्का लेना है, चाहे वो एक रुपये का हो, दो रुपये का हो, पाँच रुपये का हो, एक सिक्का कोई सा भी ले लीजिए और माता लक्ष्मी की तस्वीर के पास में ही वो सिक्का रख दीजिए। अब शुक्रवार के दिन माता की पूजा आप करिए, साथ में उस सिक्के की भी पूजा करिए। पूरा दिन फिर वो सिक्का वही रहने दीजिए जहाँ वो पड़ा था। गुरुवार के दिन, एस माफ़ कीजिएगा, शुक्रवार के दिन आप उसे वही रहने दीजिए। अगले दिन जब शनिवार आता है तो उस सिक्के को वहाँ से उठाइए, लाल कपड़े में बांधिए और अपनी तिजोरी या धन रखने वाले स्थान पर रख दीजिए।
काफ़ी चमत्कारी के उपाय हैं। जिसने भी इस उपाय को किया है, धन संपदा का विस्तार उसके जीवन में जरूर हुआ है। अगला जो उपाय है वो करोड़पति बनाने वाला है। आपको करना क्या है, एक गिलास गन्ने का रस लेना है। अब आपको अपने नाम और अपना गोत्र पाँच पाँच बार बोलना है और इस गन्ने के गिलास रस को आपको तुलसी माँ के पौधे में डाल देना है, नाम और गोत्र पाँच पाँच बार बोलते हुए। ये एक ऐसा उपाय है जिसे करने के बाद संभावना रहती है कि जातक तीन साल के अंदर करोड़पति बन जाएगा। तो आप भी करके देखिएगा, गन्ने के रस खरीदने में बीस रुपये लगेंगे और उपाय करने में कुछ भी नहीं लगेगा, तो फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। तुला राशि वालों, वीडियो में कोई भी बात अच्छी लगी हो तो लाइक करें, प्रतिक्रिया दें, कमेंट बॉक्स में अपना नाम बताइए, आप कहाँ रहते हैं वो बताइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबाइए। अभी के लिए आप सभी दर्शकों का दिल से बहुत बहुत आभार।